और आप देखते हैं आज की कुछ और बड़ी खबरे सिंधु ने कल उन्चास मिनिट तक चले सेनी फाइनल मुकाबले में जापान की ओल इंग्लैंट्स चैंपियन मोजामी अकुहारा को 29-29 से हराकर फाइनल में प्रवेश किया दुनिया की दसवे नंबर की खलाडी सिंधु आज श्राम फाइनल में दो बार की विश्व चैंपियन अश्रीश वर्या स्पेन की केरोलीना मारीन से भिड़ेंगी सिंधु ने कहा कि मेरा लक्षे स्वन पदग जीतना है और मैं अपनी जान लगा दूगी मुझे लगता है कि मैंने हर बार कड़ी महनत की है सभी का लक्षे उलमपिक में पदग जीतना होता है एक और मैच बचा है मिश्चित तौर पार मुझे लगता है कि मेरे पास मौका है रियो उलमपिक से भारत के लिए एक बेहत ही बुरी खबर आई है भारती पहलवा नर्सिंग यादफ पर डोपिंग की वज़ा से 4 साल का बैन लगा दिया गया है इसके साथ ही पहलवा नर्सिंग रियो उलमपिक में हिस्ता नहीं ने पाएंगे ब्राजील के केस की एक अदालत ने करीब 4 घंटे लंबी बहस के बाद ये फैसला सुनाया कि नर्सिंग पर बैन लगा दिया गया C.A.S. ने नाड़ा के फैसले को मानने से इंकार पर दिया उन्होंने तैसला सुनाया कि उनके खाने या फीने में मिलावत की बात सही नहीं है अदालत ने नर्सिंग के उस तर्ख को भी मानने से इंकार कर दिया कि उनके साथ साज़िश हुई है क्योंकि इसे साबित करने के लिए नर्सिंग यादव के पास कोई सबूत में है इसी तर्ख को देखते हुए नाड़ा ने उन्हें ऑलम्पिक में हिस्ता लेने की अनुमाती दिती विए उन्मपिक में उन्हें कुष्टी के 74 किलो भार वर्ग के मुकाबलों में आज ही हिस्ता लेना था अब नर्सिंग को आज होने वाले पहले मैक से पहले ही उन्मपिक खेलताओं चोणा होगा कश्मीर में एक लेक्चुरर के मारे जाने के बाद हालात बिगड़ गए हैं लोगों का आरूप है कि आर्मी के लोगों ने उसे मारा है ये लेक्चुरर उन लोगों में से हैं जिन्हें आर्मी ने बुदवार बोट हिरासक ने लिया था इस मामले पर जमु कश्मीर की सरकार ने आर्मी के कुछ लोगों पर केस भी दर्च कर लिया है वही हंगामा होने के बाद कल आर्मी की तरफ से खेद भी जटाया गया है इसके साथ ही आर्मी में भी जाज करवाने के आदेश देदे हैं ये मामला पुलवामा जिले की खेरू जगह का है इसके साथ ही एक दूसरी घच्चना में आर्मी ने एक एम्बुलेंस पर पैलिट गन से हमला किया उस एम्बुलेंस में एक मरीज भी था हमले में गुलाम मुहमर शोफी जो बस का ड्राइवर था रजब ही हो गया है फिलहाल पुलिस ने फायार दर्च कर लिया है पुलिस ने बताया कि उन्होंने हत्या और हत्या की कोशिश का मामला दर्च कर लिया है भारत के विदेश सचीव S. जैश्वंक ने पाकिस्तान के विदेश सचीव को लिखे जवाबी खत में पाकिस्तान से P.O. के खाली करने की मांगी है कश्मीर पर बादचीट के प्रस्ताव को खारिच करते हुए भारत ने प्रस्ताव रखा कि आतगमाद पर बाचीत जादा जरूर है क्योंकि कश्मीर में हालात उसी की वज़ा से खराब है भारत ने अपनी जवावी खत में लिखा कि पाकिस्तान कश्मीर में आतंक और हिंसा खतम करे और उसे फैलाने वालों पर कारवाई करे भारत में साफ किया कि सार्क देशों के वित्तमंतरियों की बैठक में अरुन जेतली के जाने पर कोई फैसला नहीं लिया गया है अपने पाकिस्तानी समकक्ष की कश्मीर पर वाच्शीत की पेशकर्श के जवाब में विदेश सचीव एस जैश्रंकर ने कहा कि चर्चा जम्मु कश्मीर में आतंकी गतिवी धियों और घाटी में हिंसा और आतंवाद को उकसाना देना बंद करने पर केंद्रित होनी चाहिए पूर्व क्रिकेटर और नेता नवजोद सिंग सिद्धू के सियासी डगर को लेकर अचकलो का बाजार गन है बीजेपी से नाराज चल रहे सिद्धू के पंजाब चनाव से पहले आमादी पार्टी में शामिल होने को लेकर लगाए जा रहे कयासों की दिल्ली के मुख्ट मंतरी अर्विंद केजरिवाल ने पुष्टि की है उन्होंने ट्विटर पर लिखा है कि सिद्धू ने उनसे पिछले हफ़ते मुलाकात की थी लेकिन पार्टी जोईंट करने को लेकर कोई शर्ट नहीं रखी कि जरिवाल शुक्रवाई सुभा सुभा ट्विट किया क्या नवजोद सिद्धू जी आप में सामिल होंगे इसको लेकर कई अफवाए है मेरा फर्ज बनता है कि मैं इस और हमारा पक्ष रखूं हमारे मन में सिद्धू जी के लिए बहुत सम्मान है वे पिछले हफ़ते मुझ से मिले थे लेकिन उन्होंने कोई शर्ट नहीं रखी उन्हें सोचने के लिए कुछ समय चाहिए हमें इसका सम्मान करना चाहिए नवजोद सिंग सिद्धू के आम आदी पार्टी में जुडने की बाच्वीत खटाएं में पड़ती देख कॉंग्रेस ने भी उनके लिए बाच्वीत के दर्वाजे खोल दिये है पार्टी सूत्रो का कहना है कि पूर्व बीजेपी संज़त सिद्धू को आप में जुडने से जो कुछ मिलता वो उन्हें उससे ज्यादा देने को तया है पिछले ही महीने बीजेपी से नाता तोड़ने का एलान कर चुके सिद्धू के आप से जुडने की बाद कमो बेश शुपक की मबानी जा रही थी हाला कि सूत्रो के मताबिक पिछले हफते सिद्धू ने जब यजरिवाल से उन्हें राज्ये में सीएम पद के लिए आपका उमीदवार बनाये जाने की मांगी तो ये बादशीत थटाई में पड़ गए सूत्रो ने साथ ही बताया कि 52 वर्ष्य सिद्धू ने अपनी पत्नी नवजोत कौर के लिए भी पार्टी से टिकट मांगा और फिलहाल पंजाब में बीजेपी की विधायक है लेकिन उनके भी जल्द ही आप में जुड़ने की संभावना है दिल सरकार में नेता प्रतिपाक्ष विजेंद्र गुपता ने गुरुवार को केजरिवाल सरकार की शिकायत उपराज्य पाल सिकी है विजेंद्र गुपता ने कहा कि सरकार बनने के बाद कई मंतरियों ने बिना कम्पिटेंट अथॉरिटी से परमिशन लिए विदेश यात्राई की है जो की लियाम के विरुध है ऐसे में तूर में आने वाला सरकारी खर्चा मंतरियों की जेब से वसूला जाए विजेंद्र गुपता ने कहा है कि सरकार बनने के बाद कई मंतरियों ने विभाग्य स्टाफ के हैड और तमाम दूसरा अधिकारियों के साथ विदेश यात्राई की है और ये सारी यात्राई बिना अपराज जिपाल से परमिशन लिए की गई है ऐसे में ये सारी यात्रा नियम के विरुद्माने जाएंगी विजेंद्र गुपता ने आगे बोला कि दिल्ली के उप्व मुख्य मंतरी मनिश्ट सूदिया और पी डव्यूदी मंतरी सतेंद्र जैन से पैसा वसूला जाना चाहिए माराश्ट सरकार में सत्ता सीन शिफसेना ने एक बार फिर केंद्र की नरेंद्र मोधी सरकार पर रिसा नसादा है राज़पालों की न्यूकती पर सवाल खड़े करते हुए पार्टी ने अपने मुखपत्र सामना में लिखा है कि राज़पाल का पद राजमेतिक विचारों के कबार खाने में पड़े लोगों की वैरस्था के लिए उप्योग में लाया जाता है राज़पावन का ब्राइंट बदला शूश्रक के साथ आज छपे संपादखिया में लिखा है कि राज़िपाल नियुक्ती के बारे में जो कुछ कॉंग्रेसी शासन में घट रहा था वही सब मोधी शासन में भी घटेत हो रहा है सिर्फ ब्राइंड बदल गया है राज़िपाल का मतलब जनता के पैसे पर पन्ने वाला सुखेद हाती है शिफसेना के मताबिक राज़िपाल नायव राज़िपाल पद के कारण सतभारी पार्टी के करीब चॉलिस लोगों के लिए गाड़ी घोड़ा बंगला और अन्यसु विधाओं की विवस्ता हो जाती है विहार के गोपाल गंज में कथे तोर पर जहरीली शराफीने से हुई तेरा मौतो से प्रशासन और सरकार दोनों सकते में है मुखेमंट उनितिश कुमान ने जहां एक और मौत के पीछे जहरीली शराफ के कारण से इंकार नहीं किया है वही स्पी रवी रंजन कुमान ने कड़ा आक्शने के हुए कल नगर ठाने के 25 पुलिस कर्मियों को निलंबित कर दिया है निलंबित अधिकारियों में नगर ठाने के इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर शामिल है सबी पुलिस कर्मियों को कर्तव्यों की उपेक्षा करने के कारण निलंबित किया गया है निलंबन के बारे में बात करते हुए S.P. रवी रंजन ने कहा बिहार में शराब बंदी लागू होने के बावजूर नगर्थाना के पुलिस कर्मी ने इलाके में कोई जांच ये अच्छा पेमारी नहीं की जबकि उनके इलाके खजूरवानी में अवेद शराब बनाने का काम चल रहा था कल ही पुलिस ने इलाके से हजार लीटर अवेद शराब को जबत दिया था पुलिस ने जमीन खोद कर शराब जबत दी बिहार में परियावरन सुरक्षा के प्रती ज़ागरुपता बढ़ाने के मकसद से मुख्यमंत्री नितिश कुमान ने कर रक्षा बंधन के मौके पर राजभानी वातिका में आयोजित रिक्ष सुरक्षा दिवस्टी कारिक्रम में एक पेड को सुरक्षा सूत्र में गए हाला कि उनसे जोड़े करीवी सूत्रों का कहना था कि तबियत ठीक ना होने की वज़ा से वे इस समहारों में शरीक नहीं हो सके वैसे भी एहम सरकारी कारे क्रमों में तेज प्रताब के शामिन होने के रिकॉर्ड को अच्छा तो नहीं कहा जा सकता तुर्की में सुरक्षा बलो को निशाना बना कर किये गए श्रिंखरा बद बंविसपोटों में कम से कम 14 वेक्तियों की मौत हो गई और 220 अन्य खायल हो गए बंविसपोटों के लिए कुर्द विद्रोहियों को जिमिदा ठेराया जा रहा है अधिकारियों ने आज बताया कि हमलों में दो कार बंविसपोर्ट शामिल थे जिसे पूर्वी तुर्की में फुलिस थानों को निशाना बनाया गया जब कि तीसरा बंविसपोर्ट देश के दक्षिन फूर्व हिस्से में सड़क पिनारे हुआ जिससे सेनिकों को लेकर जा रहे एक सेन्य वाहन को निशाना बनाया गया अधिकारियों ने कहा कि हमले कुछ बिस्तान, वर्कर्स पार्टी या पीके की ओर से किये गए जिसने कार बंग स्पोर्ट से पुलिस थानों को निश्वाना बनाने या सड़क पिनारे रखके बंग से पुलिस वाहनों पर हमला करने का अभियन शुरू किया था के बंग से वाहनों प्युरू किया सबसरा बंग से पुलिस था खर किया ऐ 유ाहराम्य मिला बंग से वाहनों पुलिस स Alabama बंग पहानों कि भादूके बंग से वाहनों भाद कि भी घुलिस रखके तोर